विज्ञान की दृष्टि से केवल दो ही प्रकार के पदार्थ शुद्ध होते हैं, तत्व और यौगिक।
ये तत्व और यौगिक क्या होते हैं और ये शुद्ध क्यों कहलाते हैं?
सबसे पहले रॉबर्ट बॉयल ने सन 1661 में तत्व शब्द का प्रयोग किया था और फिर फ्रांस के रसायनज्ञ एंटनी लॉरेंट लवाइजिए ने तत्व शब्द को प्रतिपादित किया। लवाइजिए के अनुसार पदार्थ का मूल रूप, जिसे रासायनिक प्रक्रिया द्वारा अन्य सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता, तत्व कहलाते हैं।
जैसे?
जैसे कि चांदी, सोना, तांबा, सल्फर, कार्बन इत्यादि। अभी तक वैज्ञानिक लगभग
एक सौ अठारह।
तत्वों के बारे में जानते हैं, जिनमें से बयानवे तत्व प्राकृतिक हैं और शेष मानव निर्मित तत्व हैं। अधिकतर तत्व तो ठोस हैं। केवल 11 तत्व कमरे के तापमान पर गैसों के रूप में पाए जाते हैं और दो तत्व पारा और ब्रोमीन कमरे के तापमान पर द्रव रूप में होते हैं। गैलियम और सीजियम तत्व कमरे के तापमान से कुछ अधिक तापमान पर द्रव्य अवस्था ले लेते हैं। सभी तत्व शुद्ध पदार्थ होते हैं। तत्वों को उनके गुणों के आधार पर तीन भागों में बांटा जाता है, धातु, अधातु और उपधातु।
इनको किन गुणों के आधार पर धातु, अधातु और उपधातु में वर्गीकृत किया जाता है?
धातुएँ चमकीली होती हैं और ये अधिकतर ठोस होती है, लेकिन पारा एक ऐसी धातु है जो कमरे के तापमान पर द्रव होता है। धातुओं को खींचकर इनकी तारें बनाई जा सकती हैं और इसीलिए हम कहते हैं कि धातुएँ तन्य होती हैं। इन्हें पीटकर इनकी चादरें बनाई जा सकती हैं। धातुओं के इस गुण को आघातवर्ध्यता कहते हैं, यानी धातुएँ आघातवर्ध्य होती हैं। ये प्रतिध्वनिपूर्ण होती हैं। ये ताप और विद्युत की सुचालक होती हैं।
अच्छा, तो अधातुओं की क्या पहचान है?
अधातुओं के उदाहरण हैं हाइड्रोजन, गंधक, ऑक्सीजन, आयोडीन, कार्बन, ब्रोमीन और क्लोरीन। अधातु चमकीली नहीं होती, लेकिन इसका एक अपवाद भी है और वो है आयोडीन। आयोडीन एक अकेली चमकदार अधातु है। ये तन्य नहीं होती, यानी इन्हें खींचकर इनकी तारें नहीं बनाई जा सकती। ये आघातवर्ध्य भी नहीं होती, यानी इन्हें पीटकर इनकी चादरें भी नहीं बनाई जा सकती। ये ताप और विद्युत दोनों की ही कुचालक होती है। लेकिन यहाँ भी एक अपवाद है और वो है कार्बन का अपरूप ग्रेफाइट। ग्रेफाइट विद्युत और ताप का सुचालक होता है। कुछ तत्व धातु और अधातु के बीच के गुणों को दर्शाते हैं, जैसे कि बोरॉन, सिलिकॉन और जर्मेनियम। इन्हें उपधातु कहते हैं।
अच्छा, तत्व के बारे में तो समझ आ गया। अब ये यौगिक क्या होते हैं?
ऐसे शुद्ध पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों के नियत अनुपात में रासायनिक तौर पर संयोजन से बनते हैं, यौगिक कहलाते हैं।
अच्छा, इसे एक प्रयोग करके समझाइए।
जरूर। पाँच ग्राम लोहे की चूर्ण लें और तीन ग्राम सल्फर पाउडर। इन्हें एक चाइना डिश में अच्छी तरह मिलाएँ। तो ये तैयार हो गया लौह चूर्ण और सल्फर पाउडर का मिश्रण। अच्छा, जरा ये तो बताओ, छड़ चुंबक के प्रति लोहे का क्या व्यवहार होता है?
चुंबक लोहे को अपनी ओर आकर्षित करता है।
बिल्कुल ठीक। तो देखो, ये रहा छड़ चुंबक। इसे एक कागज में लपेटकर इस प्रकार लौह चूर्ण और सल्फर पाउडर के मिश्रण के पास लाते हैं,
देखिए, लौह चूर्ण चुंबक से चिपक गया। चुंबक को कागज में क्यों लपेटते हैं?
जिससे लौह चूर्ण को आसानी से चुंबक से अलग किया जा सके। चलो अब लौह चूर्ण को चुंबक से अलग कर देते हैं। अब लौह चूर्ण और सल्फर पाउडर के चूर्ण का कुछ भाग चाइना डिश में लेकर तीव्र ताप पर लाल होने तक गर्म करते हैं।
अब ज्वाला को हटा देते हैं। इसे ठंडा करते हैं। एक बार फिर से छड़ चुंबक को गर्म लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर के लाल तप्त मिश्रण के समीप लाते हैं।
यहाँ तो कुछ भी छड़ चुंबक से आकर्षित नहीं हो रहा।
हाँ, क्योंकि गर्म करने पर लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर के मध्य रासायनिक अभिक्रिया हो गई है और उनके रासायनिक तौर पर संयोजन से एक नया शुद्ध पदार्थ बन गया है और ये पदार्थ है आयरन सल्फाइड। चूँकि ये आयरन और सल्फ़र दो शुद्ध तत्वों के रासायनिक संयोग से बना है, इसलिए इसे यौगिक कहते हैं।
तो पहले जो लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर के साथ मिलाया था, वह मिश्रण था?
हाँ, वो लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर का मिश्रण था।
मिश्रण और यौगिक को हम कैसे पहचानेंगे? उनके बीच अंतर कैसे जानेंगे?
बहुत आसान है। कोई भी मिश्रण उसमें उपस्थित घटकों के गुणधर्मों को दर्शाता है।
क्या मतलब?
जैसे जब हम लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर के मिश्रण के पास छड़ चुंबक लेकर गए थे तो चुंबक ने लौह चूर्ण को अपनी ओर आकर्षित किया था, क्योंकि लौह चूर्ण के गुण मिश्रण में विद्यमान थे। लेकिन जब लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर के चूर्ण को एक साथ लेकर लाल तप्त किया गया और फिर छड़ चुंबक को उनके समीप लाया गया तो छड़ चुंबक ने कुछ भी आकर्षित नहीं किया, क्योंकि अब यहाँ एक नया शुद्ध पदार्थ बन गया है, आयरन सल्फाइड। इसी प्रकार आप लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर के मिश्रण का कुछ अंश कार्बन डाइसल्फाइड के विलयन में डालें तो सल्फ़र इसमें भली प्रकार से घुल जाएगा और लौह चूर्ण अलग हो जाएगा। लेकिन आप लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर के लाल तप्त किए गए पदार्थ को कार्बन डाइसल्फाइड के विलयन में डालें तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसी प्रकार मिश्रण और नए बने पदार्थ का कुछ अंश अलग-अलग परख नली में तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में मिलाएँ। लौह चूर्ण और सल्फ़र पाउडर के मिश्रण में तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने पर धीमी गति से हाइड्रोजन गैस निकलती है, जो जलती हुई माचिस की तीली के साथ पॉप की आवाज़ करती है।
लेकिन लौह चूर्ण और सल्फर पाउडर को गर्म करने से प्राप्त यौगिक के साथ तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल सड़े अंडे जैसी गंध वाली हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बनाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मिश्रण में तो संगठक तत्वों यानी अवयवों के गुण बने रहते हैं, लेकिन यौगिक के गुणधर्म संगठक तत्वों यानी उसके अवयवों के गुणधर्म से पूरी तरह भिन्न होते हैं। मिश्रण के घटकों को भौतिक विधियों द्वारा आसानी से अलग किया जा सकता है, जबकि यौगिक के घटकों को केवल रासायनिक या वैद्युत रासायनिक प्रक्रियाओं द्वारा ही अलग किया जा सकता है। यौगिक का संगठन पूरे पदार्थ में समान होता है और यौगिक की बनावट और रंग भी सभी स्थानों पर समान होता है।
अच्छा, इन्हीं गुणों के आधार पर हम मिश्रण और यौगिक को पहचान सकते हैं।
बिल्कुल ठीक।